हेलो दोस्तों, इंडियन सिनेमा में वैसे तो कई बड़े स्टार हैं जिनकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, लेकिन आज उन सभी स्टार्स में से हम सिर्फ वैसे दो स्टार्स के बारे में बात करने जा रहे हैं जो अपनी अपनी फिल्म इंडस्ट्री के बड़े लेजेंड हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं बॉलीवुड के शहंशाह amitabh bachchan और तमिल सिनेमा सहित साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के बादशाह rajnikanth की। ये दोनों ही स्टार्स अपने फैंस के बीच खासे लोकप्रिय हैं और इनके फैंस इन्हें हद से ज़्यादा पसंद करते हैं। जहां आज भी amitabh bachchan के घर के बाहर उनकी एक झलक के लिए सैकड़ों फैंस रोज़ इकट्ठा होते रहते हैं, वहीं उम्र के इस पड़ाव में भी rajnikanth हीरो बनकर अपने फैंस को खूब एंटरटेन कर रहे हैं। इस वीडियो का मेन मुद्दा यह है कि इतनी पॉपुलैरिटी के बाद भी इन दोनों एक्टर्स में कौन ज़्यादा अमीर है। तो आइए पहले हम बात करते हैं rajnikanth के नेटवर्थ की। rajnikanth की एक सौ इकहत्तरवीं फिल्म रिलीज़ के लिए बिल्कुल तैयार है और खबर ये भी है कि rajnikanth अपनी इस फिल्म के लिए इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के इतिहास में सबसे ज़्यादा करीब 250 करोड़ रुपए बतौर फीस ले रहे हैं। हाल ही में फिल्म लाल सलाम में अपने कैमियो के लिए उन्होंने प्रति मिनट एक करोड़ रुपए भी लिया था। rajnikanth के पास लग्जरी गाड़ियों की कोई कमी नहीं है। उनके पास दुनिया भर की लग्जरी गाड़ियों जैसे Rolls Royce, BMW, Mercedes Benz सहित कई गाड़ियां हैं। एक रिपोर्ट की माने तो rajnikanth की सभी गाड़ियों की कीमत करीब 36 करोड़ रुपए तक है। rajnikanth के नेटवर्थ की बात करें तो उनकी नेटवर्थ करीब 430 करोड़ रुपए के आसपास है। अब यदि amitabh bachchan की बात करें तो amitabh bachchan भी अपने उम्र के इस पड़ाव पर फिल्मों में बहुत एक्टिव हैं, पर अफसोस उन्हें किसी लीड रोल में अब कास्ट नहीं किया जाता जैसा कि rajnikanth को किया जा रहा है। rajnikanth जहां आज के समय में 200 से 250 करोड़ रुपए एक फिल्म के लिए ले रहे हैं, वहीं amitabh bachchan अपनी एक फिल्म के लिए 8 से 10 करोड़ रुपए लेते हैं। rajnikanth की तरह ही amitabh bachchan भी कारों के बड़े शौकीन हैं और उनके पास भी लग्जरी कारों का कारवां है। एक रिपोर्ट की माने तो amitabh bachchan के पास करीब 16 लग्जरी कारें हैं जिनकी कीमत करीब 20 करोड़ रुपए के आसपास है। वहीं अब यदि amitabh bachchan की नेटवर्थ की बात करें तो उनकी कुल नेटवर्थ करीब 1578 करोड़ रुपए है, जिसमें उनकी पत्नी की भी संपत्ति शामिल है। तो इस तरह अगर देखा जाए तो amitabh bachchan rajnikanth से कहीं ज़्यादा अमीर हैं। अब इन दोनों ही एक्टर्स में आप किसके फ़ैन हैं कमेंट कर हमें ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.